तो AI के माध्यम से आप कैसे एक मल्टी टूल website क्रिएट कर कर मनी मेक कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, एक मल्टी टूल website क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं गूगल AI स्टूडियो का, चैट जीपीटी का व GitHub का। मैं आपको यहाँ पर कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ कैसे आप गूगल AI स्टूडियो, चैट जीपीटी और GitHub के माध्यम से मल्टी टूल website क्रिएट कर सकते हैं। देन उसको आपको Adsterra या किसी अन्य एड नेटवर्क से कैसे मोनेटाइज करना है उसका प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। तो मेक श्योर आप हमारे वीडियो के साथ स्टिक रहें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको आना है गूगल AI स्टूडियो के ऊपर और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसा आप गूगल AI स्टूडियो के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे, देन उसके बाद आपको इसके चैट सेक्शन के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको जेमिनी 2.5 प्रो इस मॉडल को चूज़ कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर मॉडल को चूज़ कर लें, उसके बाद आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर जाना है एंड वहाँ से आपको इस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लेना है जो हमने अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर किया हुआ है। इसको आपको कॉपी करना है, गूगल AI स्टूडियो के ऊपर आना है, यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करना है, देन रन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब गूगल AI स्टूडियो यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा और कुछ ही मिनटों में आपको यहाँ पर एक बेहतरीन सा कोड बना कर दे देगा, जिसका यूज़ कर कर हम यहाँ पर अपनी मल्टी टूल website को क्रिएट करने वाले हैं। ओके, जब तक गूगल AI स्टूडियो यहाँ पर कोड बना रहा है तब तक हम यहाँ पर अपने टूल्स के लिए कोड्स क्रिएट करेंगे, क्योंकि मल्टी टूल website के अंदर हमें बहुत सारे टूल्स को ऐड करना है। ओके, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि हमने यहाँ पर बहुत सारे टूल्स को ऐड किया है जो कि आपको यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे कि हमने यहाँ पर इमेजेस टूल्स को ऐड किया है, उसके अंदर बहुत सारे इमेज टूल वगैरह ऐड कर दिए हैं, डॉक्यूमेंट टूल्स हुए, कैलकुलेटर टूल्स हुए, टेक्स्ट टूल्स हुए, बहुत सारे टूल्स को हमने यहाँ पर ऐड किया है। तो सभी टूल्स को भी यहाँ पर क्रिएट करना पड़ेगा एंड इन टूल्स को क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले चैट जीपीटी का। तो सिंपली आपको जाना है चैट जीपीटी के ऊपर, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। उसके बाद अगेन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर जाना है, वहाँ पर आपको टूल्स की प्रॉम्प्ट भी मिल जाएगी। जैसे कि यहाँ पर मैंने बहुत सारे प्रॉम्प्ट्स क्रिएट किए हैं, यहाँ से आपको प्रॉम्प्ट्स को कॉपी कर लेना है। इस प्रकार से मैं यहाँ से प्रॉम्प्ट को कॉपी करूँगा, चैट जीपीटी पर आना है, कॉपी एंड पेस्ट करना है, रीजन इसके ऊपर क्लिक करना है, देन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब चैट जीपीटी यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा और आपको यहाँ पर टूल्स के कोड्स बना कर दे देगा। तो इसी प्रकार से आपको यहाँ पर क्या करना है, इसी प्रकार से आपको यहाँ पर जितने भी टूल्स हमने यहाँ पर ऐड किए हैं सभी के प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट करना है और इसी प्रकार से आपको यहाँ पर अपने कोड्स क्रिएट कर लेना है। ओके, तो जैसे ही आप यहाँ पर अपनी मेन website का कोड क्रिएट कर लें, वह टूल्स का कोड क्रिएट कर लें, उसके बाद आपको जाना है GitHub के ऊपर और GitHub के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे कि ऑलरेडी हमने यहाँ पर GitHub के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है। जैसे आप GitHub के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आपके सामने कुछ उस प्रकार का इंटरफेस आएगा एंड जितना भी कंटेंट आपने यहाँ पर क्रिएट किया हुआ सारा कंटेंट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा।
अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर आना है, प्लस इसके ऊपर क्लिक करना है, न्यू रेपोजिटरी इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी रेपोजिटरी का नेम टाइप कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ टूल्स website, इस प्रकार से मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है। ओके, इसकी अवेलेबिलिटी भी यहाँ पर अवेलेबल है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, डिस्क्रिप्शन डाल देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मल्टी टूल्स website. उसके बाद आपको यहाँ पर ऐड ए रीडमी फाइल इसको जरूर ऑन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, क्रिएट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपकी यहाँ पर रेपोजिटरी क्रिएट हो जाएगी। जैसे ही आपकी रेपोजिटरी यहाँ पर क्रिएट हो जाए उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, ऐड फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, क्रिएट न्यू फाइल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी फाइल का नेम देना है और ध्यान से आपको यहाँ पर फाइल का नेम देना है। जैसे कि यहाँ पर फाइल का नेम मैं डालता हूँ index dot H T M L. इसी प्रकार से आपको यहाँ पर सेम टू सेम फाइल का नेम देना है index dot H T M L. And यहाँ पर आपको अपनी website का कोड कॉपी एंड पेस्ट कर देना है जो कि हमने यहाँ पर क्रिएट किया है, जो कि मैंने यहाँ पर ऑलरेडी कॉपी एंड पेस्ट कर रखा है। तो यहाँ से मैं अपने कंप्लीट कोड को कॉपी कर लूँगा। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर इस कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। ठीक है, ध्यान से आपको चेक करना है कोड यहाँ पर अच्छे से कॉपी एंड पेस्ट हो जाए। ओके, तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने यहाँ पर कंप्लीट कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर दिया है। जैसे ही आप यहाँ पर अपने कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर लें उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है, देन कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से आपकी website यहाँ पर पब्लिश हो जाएगी। अब मैं यहाँ पर चेक करूँगा कि website यहाँ पर कैसे दिखाई दे रही है। तो पहले इसको हमें होस्ट करना पड़ेगा। तो होस्ट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, सेटिंग्स इसके ऊपर क्लिक कर देना है, पेजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है, ब्रांच के ऊपर आना है, यहाँ से आपको चूज़ करना है मेन को, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपकी website यहाँ पर डिप्लॉय हो जाएगी। डिप्लॉय का मतलब है यहाँ पर होस्ट होनी स्टार्ट हो जाएगी। पाँच से लेकर सात सेकंड का आपको यहाँ पर वेट करना है। पाँच से लेकर सात सेकंड यहाँ पर आपको लगते हैं डिप्लॉय होने में। तो पाँच से लेकर सात सेकंड का आपको यहाँ पर वेट करना है और website आपकी यहाँ पर डिप्लॉय हो जाएगी। और डिप्लॉय होने के बाद आपकी website यहाँ पर कैसे दिखाई देगी वो भी हम यहाँ पर चेक करेंगे। तो एक बार मैं यहाँ पर रिफ्रेश करके देख लेता हूँ कि website यहाँ पर डिप्लॉय हुई है कि नहीं हुई है। तो अभी तक तो website यहाँ पर डिप्लॉय हुई नहीं है। कुछ सेकंड्स यहाँ पर लगते हैं, उसी के बाद ही website आपकी यहाँ पर कम्प्लीटली डिप्लॉय हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारी website डिप्लॉय हो चुकी है एंड यहाँ पर आपकी website का लिंक दिखाई दे रहा है जिसको बेसिकली हम यहाँ पर प्रमोट कर सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा और चेक करूँगा website हमारी यहाँ पर कैसे दिखाई दे रही है। तो इस प्रकार से हमारी website यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पर आपको website का नेम नज़र आ रहा है, होम पेज दिखाई दे रहा है, यहाँ पर टूल्स का बटन नज़र आ रहा है, कॉन्टैक्ट का बटन नज़र आ रहा है। देखो कॉन्टैक्ट का पूरा ऑप्शन यहाँ पर आ गया है।
ओके, यहाँ पर आपने जो भी ईमेल एड्रेस वगैरह ऐड किया वो भी आपका भी दिखाई दे जाएगा। जितने भी टूल्स आपने यहाँ पर दिए हैं सारे टूल्स भी आपके यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर मेरे टूल्स भी ऐड हो चुके हैं, पर टूल्स अभी यहाँ पर वर्किंग नहीं है। देख सकते हैं टूल्स यहाँ पर अभी वर्किंग नहीं है, तो इन टूल्स को मुझे यहाँ पर वर्किंग करना पड़ेगा। ठीक है, तो अगेन हम जाएंगे GitHub के ऊपर। तो मैं यहाँ पर बैक करूँगा। ठीक है, हम GitHub के ऊपर आ चुके हैं। अब आपको कोड इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, अपने टूल को यहाँ पर पब्लिश करेंगे और उन टूल को हम अपने मेन पेज से कनेक्ट करेंगे। ओके, जैसे कि पहला टूल हमारे यहाँ पर क्या था, इमेज कन्वर्टर। ओके, तो जो कि मैंने यहाँ पर क्रिएट भी कर रखा है, इसका कोड भी मैंने यहाँ पर क्रिएट कर लिया था। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, यहाँ से इसके कोड को कॉपी कर लूँगा। अगेन आपको इसके ऊपर आना है, ऐड फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, क्रिएट ए न्यू फाइल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर अपनी फाइल का नेम रखना है और ध्यान से यहाँ पर फाइल का नेम रखना है और फाइल के नेम को ध्यान में रखना है क्योंकि इसका हमें आगे यूज़ करना है। तो यहाँ पर मैं इसका नाम दे देता हूँ इमेज डैश कन्वर्टर, ठीक है, डॉट एच टी एम एल। इस प्रकार से आपको यहाँ पर ध्यान से नाम डालना है। Then यहाँ पर अपने कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। Then commit changes इसके ऊपर क्लिक करना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने अपना एक टूल को ऐड कर दिया है। ओके, सेम इसी तरीके से आपको यहाँ पर अपने दूसरे टूल को भी ऐड कर देना है। तो यहाँ से मैं इस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लूँगा इस प्रकार से। अगेन हम यहाँ पर आएंगे, बैक इसके ऊपर क्लिक करेंगे, न्यू चैट इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करेंगे, रीजन इसके ऊपर क्लिक करेंगे, then इसके ऊपर क्लिक करेंगे। चैट जीपीटी यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा और आपको यहाँ पर टूल के लिए कोड्स बना कर दे देगा जो कि यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ से इस कोड को मैं कॉपी कर लूँगा, अगेन यहाँ पर आऊँगा। ओके, यहाँ पर आपको ऐड फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, क्रिएट न्यू फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है। ध्यान से आपको यहाँ पर नेम ऐड करना है, जैसे कि मैं यहाँ पर नेम ऐड कर देता हूँ image dash compressor dot H T M L. इस प्रकार से ध्यान से आपको यहाँ पर नेम ऐड करना है। Then यहाँ पर कोड को कॉपी एंड पेस्ट करना है एंड उसके बाद कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक करना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है और कोड आपका यहाँ पर ऐड हो जाएगा। उसी प्रकार से आपको यहाँ पर अपने अन्य टूल के प्रॉम्प्ट को कॉपी करना है, चैट जीपीटी पे कॉपी एंड पेस्ट करना है, कोड क्रिएट करना है। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर अपने सारे टूल्स को ऐड कर देना है, जितने भी टूल्स आप अपनी website के अंदर ऐड करना चाहते हैं। अब आपको इन टूल्स को अपने मेन पेज से कैसे कनेक्ट करना है वो मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि जब तक हम इनको मेन पेज से कनेक्ट नहीं करेंगे तब तक बंदे इन टूल्स को यहाँ पर एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो मेन पेज से कनेक्ट करने के लिए आपको जाना है index dot H T M L के ऊपर। ओके, इसके ऊपर चले जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर पेंसिल का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब कंट्रोल एफ करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने पहले टूल को फाइंड करना है। नाम क्या था, इमेज कन्वर्टर। ऑलरेडी मैंने टाइप कर रखा है, तो यहाँ से इसको मैं चूज़ कर लूँगा।
Then उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, एंटर, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका टूल मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आपको यहाँ पर टूल मिल जाए, उसके नीचे आपको यहाँ पर ये वाला ऑप्शन दिखाई देगा ए एच आर एफ, इसके ऊपर आना है। एंड यहाँ पर आपको जो आपका टूल का आपने यहाँ पर नेम दिया था ना, जो हमने अभी यहाँ पर अपना वो क्रिएट किया था, उसी को आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने पहले लिख रखा है image dash converter dot H T M L, इस प्रकार से आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। एंड दूसरा टूल हमने यहाँ पर क्या ऐड किया था, इमेज कंप्रेसर, जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। एंड यहाँ पर आपको ए एच आर एफ का ऑप्शन नज़र आ रहा है। एंड यहाँ पर आपको हाइफन नज़र आ रहा होगा, हैश नज़र आ रहा होगा, आपको उसको डिलीट कर देना है। एंड यहाँ पर आपको टूल का नेम देना है। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना कि आपको यहाँ पर जो टूल का नेम दिया था वही टूल का नेम यहाँ पर देना है, डॉट एच टी एम एल लगाकर, तभी आपका पेज यहाँ पर एक्सेस हो पाएगा। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ image dash compressor dot H T M L, इस प्रकार से आपको यहाँ पर ऐड करना है। उसके बाद इसी प्रकार से आपको यहाँ पर इमेज रिसाइजर, इसके लिए अपना पेज क्रिएट कर लेना है और उसका जो, जो भी नेम होगा इस प्रकार से आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। तो सभी टूल्स को आपको इसी प्रकार से क्रिएट करना है और इसी प्रकार से आपको यहाँ पर ऐड करते चले जाना है। जैसे आप यहाँ पर अपने सारे टूल्स को ऐड कर लें, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक करना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपने टूल्स को ऐड कर देना है। जैसे आप यहाँ पर अपने कंप्लीट टूल्स को ऐड कर दें, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, सेटिंग्स इसके ऊपर क्लिक कर देना है, then pages इसके ऊपर क्लिक कर देना है। पहले आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट को अनपब्लिश करना है ताकि जो भी हमने चेंजेस यहाँ पर किए हैं वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो सके। उसके बाद अगेन आपको इसके ऊपर आना है, मेन इसके ऊपर क्लिक करना है, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, अब आपको यहाँ पर कुछ सेकंड का वेट करना है ताकि आपकी वेबसाइट अगेन यहाँ पर पब्लिश हो जाए और जो भी चेंजेस आपने यहाँ पर करवाए वो सारे चेंजेस आपकी वेबसाइट के अंदर रिफ्लेक्ट हो जाए। ओके, तो कुछ सेकंड का हम यहाँ पर वेट करते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर चेक करते हैं कि हमारी वेबसाइट के अंदर जो भी चेंजेस हमने यहाँ पर करवाए वो रिफ्लेक्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे। तो यहाँ पर मैं रिफ़्रेश करके देख लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने रिफ़्रेश किया है तो अभी तक मेरी वेबसाइट यहाँ पर डिप्लॉय नहीं हुई है। अगेन रिफ़्रेश कर लेते हैं, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, उसी के बाद ही वेबसाइट यहाँ पर डिप्लॉय होगी। तो अगेन रिफ्रेश कर दिया और वेबसाइट यहाँ पर पब्लिश हो चुकी है। अगेन मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाएगी। अब चेक करूँगा कि जो भी मैंने वेबसाइट के अंदर टूल्स को ऐड किया है क्या वो यहाँ पर ऐड हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो मैं यूज़ टूल इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो टूल यहाँ पर ऐड हो चुका है। इसी प्रकार से इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो अभी यहाँ पर ये ऐड नहीं हुआ है, पर ये यहाँ पर ऐड हो जाएगा। ठीक है, कुछ हाँ ऐड हो गया। देखो यहाँ पर इमेज कंप्रेसर का टूल भी यहाँ पर ऐड हो गया। थोड़ा टाइम तो लेता है पर टूल्स यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। उसी प्रकार से आपको यहाँ पर इस टूल को ऐड कर देना है। जितने भी टूल्स आपने अपनी वेबसाइट के अंदर जोड़े हैं सभी को इसी प्रोसेस से आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। और सभी टूल के प्रॉम्प्ट आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, तो मेक श्योर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें ताकि आप अपनी वेबसाइट के लिए टूल्स को आसानी से क्रिएट कर सकें। जैसे ही आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट को पब्लिश कर लें, मीन्स वेबसाइट को क्रिएट कर लें, अब आपको अपनी वेबसाइट को मोनेटाइज करना है ताकि आप अपनी वेबसाइट से अर्निंग स्टार्ट कर सकें।
तो website को मोनेटाइज करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर आना है, यहाँ से आपको अपनी website के लिंक को कॉपी करना है। अब आपको एक एड नेटवर्क को चूज़ कर लेना है जिसके माध्यम से आप अपनी website को मोनेटाइज करना चाहते हैं। जैसे कि इस Video में हम यहाँ पर एग्जांपल लेने वाले adsterra का, तो सिंपली आपको adsterra के ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है, ऐड website इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपनी website का जो भी आपका यहाँ पर लिंक था ना, और इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ इस तरीके से, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा। उसको आपको यहाँ पर इस तरीके से कॉपी एंड पेस्ट करना है, कैटेगरी चूज़ कर लेना है, then add इसके ऊपर क्लिक कर देना है। Website आपकी यहाँ पर इस प्रकार से ऐड हो जाएगी। जैसे ही आपकी website यहाँ पर ऐड हो जाए उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, ठीक है, जैसे यहाँ पर मैंने website एक बना रखी है, उस प्रकार से आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपनी website के लिए ऐड कोड को जनरेट करना है, गेट कोड इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको कोड को कॉपी कर लेना है। अब आपको अपनी website के अंदर कोड्स को कैसे ऐड करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो अगर मैं website के ऊपर जाऊँगा, अब आपको बैक इसके ऊपर क्लिक करना है, बैक इसके ऊपर क्लिक कर देना है, then code इसके ऊपर क्लिक करना है, फिर आपको index dot H T M L इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको बिल्कुल बॉटम में जाना है, ठीक है, कहाँ पर जाना है, बिल्कुल बॉटम के अंदर। तो बिल्कुल बॉटम में हम जाएंगे, ओके, तो बिल्कुल बॉटम के अंदर आपको जाना है, ओके। एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन नजर आएगा स्क्रिप्ट का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, इसके एंटर कर देना है। पहले इसको हम एडिटर मोड में स्विच कर देंगे, इसके ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। अगेन आपको यहाँ पर आना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक करना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपके कोड आपकी website के अंदर ऐड हो जाएंगे। अगेन आपको सेटिंग के ऊपर आना है, अगेन अपनी website को आपको यहाँ पर अनपब्लिश करना है, फिर पब्लिश करना है और आपके जो कोड्स हैं वो आपके website में ऐड हो जाएंगे और website के ऊपर ऐड दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। और लास्ट स्टेप में आपको क्या करना है, आपको अपनी website को जितना हो सके उतने free traffic सोर्सेज के ऊपर शेयर करना है ताकि आपकी website के ऊपर ट्रैफिक आ सके और इसके माध्यम से आप अपनी अर्निंग स्टार्ट कर सकें। और website के ऊपर कैसे ट्रैफिक लेके आना है उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी है। सिंपली आप हमारे चैनल के ऊपर जाना है, free traffic की आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उनको आपको देखना है। बहुत सारी वेबसाइट्स की नॉलेज आपको हो जाएगी, उनके ऊपर आपको अपनी website को प्रमोट करना है। मैक्सिमम Visitors को आपको अपनी website के ऊपर लेके आना है ताकि आप अपनी website पर ट्रैफिक ला सकें और इसके माध्यम से अर्निंग स्टार्ट कर सकें। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। कैसे आप एक multi tool website create करना है उसकी जानकारी भी आपको मिल गई होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।